सो गीगाबाइट का जो हंड्रेड सीरीज से motherboard आता है, हंड्रेड सीरीज से लेके one hundred means H one one zero से लेके मतलब फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड तक जो भी बोर्ड आते हैं तो इनमें एक कॉमन सा फॉल्ट आता है। कॉमन सा फॉल्ट मीन्स डेड कंडीशन में बोर्ड आता है और ये पीसीएच रिलेटेड प्रॉब्लम आता है, ठीक है। तो ऐसे में क्या है, बहुत सारा लोग बहुत तरीके तरीके से मतलब बहुत सारा एंगल से ट्राई करते हैं। जिनको पता है वो भी इधर उधर जो भी करना है करते हैं, जिनको पता नहीं है वो वीडियो देख के भी इधर उधर करते हैं। पर देखो, ये एक छोटा सा मैं केस स्टडी बना के देता हूँ, इससे क्या है आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। अगर बेसिकली ऐसा प्रॉब्लम के साथ बोर्ड आए तो आपको बस तीन चार चीज़ मेनली फोकस करना है, उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि बोर्ड में कहाँ से प्रॉब्लम है, ये बनेगा कि नहीं। अगर बनेगा भी तो रीबॉलिंग मशीन के बिना ये नहीं बनेगा। तो देखो, ये हमारे पास एक है, ये कोई भी सीरीज हो सकता है, हंड्रेड सीरीज से मैंने कहा है लेके फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड तक। तो B two five zero M D S three H. तो ये बोर्ड कुरियर आया है, कुरियर आया था। <coughs> तो छोटा सा एक प्रॉब्लम था बोर्ड में, बी टी टी नहीं बन रहा था इसका, C P U V T T generate नहीं हो रहा था, तो वो मैंने सॉल्व कर दिया था। फिर दो मिनट करीब चला बोर्ड, फिर ये ऑटोमेटिकली इसका जो है पीसीएच मतलब ऑफ हो गया बोर्ड, उसके बाद से इसका पीसीएच का ही प्रॉब्लम आ गया। अब देखो आपको कैसे पता चलेगा कि बोर्ड में पीसीएच ही खराब है, तो इसी के लिए ही मैं बस वीडियो को बना रहा हूँ और ये वीडियो को अच्छे से देखो ताकि नेक्स्ट टाइम आप फालतू टाइम वेस्ट ना करो। अगर देख लिया तो बस पाँच मिनट में आप इसे चेकआउट कर सकते हो कि हाँ इसके ऊपर टाइम नहीं देना है, अगर आपके पास बीजीए मशीन नहीं है तो। तो अभी हम इस बोर्ड को ऑन मतलब पावर देंगे। तो पहला तो ये है आपके पास एक डिबग कार्ड होना चाहिए यूनिवर्सल, तो फिर बढ़िया। अगर ना भी हो तो भी मैं बताता हूँ, देख के समझ जाओगे। तो देखो इसमें अभी सीपीयू मैंने डाला नहीं है, तो ये मैंने पावर दे रहा हूँ अभी। ये देखो, ये देखो, ये डिबग कार्ड का जो एलईडी है, यहाँ पर स्टैंड बाई का जो वोल्टेज है, मतलब थ्री वोल्ट स्टैंड बाई का जो वोल्टेज है, ये देख सकते हो। मतलब ये देखो, ये देखो, ये बार बार ब्लिंक कर रहा है, ठीक है, मतलब स्टेबल नहीं कर रहा है। अगर आपके पास डिबग कार्ड है तो आपको पता चलेगा कि ऐसी टाइप के केस में पीसीएच ही ख़राब आता है। पर उससे पहले तीन स्टेप है जो आपको देख लेना है एक बार, क्योंकि आपने डायरेक्टली वीडियो देखा और बहुत कॉन्फिडेंस है मेरे ऊपर मतलब ऐसा नहीं है कि हाँ भाई किसी ने कहा है उसको मैं मानता हूँ, चलो बोल दिया मैं भी, ऐसा नहीं करना कभी भी, ठीक है। तो आप अपनी तरह से देख लेना, जितना नॉलेज है <coughs> आप जितना काम करते हो आपके काम के हिसाब से आप चेक कर लेना, और मेरा अभी जो मैं बताता हूँ ये बस एक बार देख लेना। तो देखो <coughs> मैं अभी बताता हूँ, <coughs> ऐसी टाइप की केस में अगर देखो इसमें प्रॉब्लम इतना सा सेक्शन का है, ठीक है, इतना सा, बस इतना सा, यहाँ से अगर मार्क कर दिया जाए तो बोर्ड का इतना सा सेक्शन से ही ये प्रॉब्लम जनरेट हो रहा है। इसके आगे बोर्ड पूरा क्लीन है, फ्रेश है, कोई भी प्रॉब्लम इस बोर्ड में नहीं है। आपके बोर्ड में अलग कोई प्रॉब्लम इस साइड में भी हो सकता है वीआरएम सेक्शन से, पर इसका जो लोअर सेक्शन है बस प्रॉब्लम हमारा बोर्ड में इतने में है, ठीक है। ऐसे टाइप के केस में प्रॉब्लम इतने में ही आएगा। तो देखो इतने में अगर आए तो ये देखो बार बार लाइट ब्लिंक कर रहा है, ये स्टेबल नहीं हो रहा। तो ऐसे टाइप के केस में मैं तीन पहला इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ। पहले तो एक है आपके केस में ये जो एलडीओ है ख़राब हो सकता है, तो मैं स्टेप बाय स्टेप चेक करके दिखाता हूँ। दूसरा जो यहाँ पर जो डायोड है ये शॉर्ट होने के वजह से भी ऐसा होगा, थोड़ा सा ब्लिंक करेगा, लाइट चला जाएगा और टिगर देने से बोर्ड टिगर नहीं लेगा। और तीसरा यहाँ पर एक पी चैनल मॉसफेट है, ये वाला ये है, तो यहाँ पर एक पी चैनल मॉसफेट है, ये अगर ख़राब है या फिर इसका गेट शॉर्ट है तो आपका यहाँ पर एलईडी ही नहीं जलेगा, थोड़ा सा भी नहीं जलेगा। मतलब आप डिबग कार्ड यूनिवर्सल आप यूज़ कर रहे हो, डाल डाल रहे हो, तो यहाँ पर ये जो बिलिंग कर रहा है अभी, ये बिलिंग भी नहीं करेगा। तो देखो और एक प्रॉब्लम से ये, ये वजह से ये होता है जो कि आयो, अगर आयो आपका बोर्ड में फॉल्टी है, ख़राब है, तो ऐसी केस में आपको आयो हीट भी हो सकता है, हीट नहीं भी हो सकता है। ऐसा नहीं है कि बार बार आयो ख़राब है मीन्स हीट होगा, हीट नहीं हो सकता, आयो ख़राब है, अंदर से ख़राब हो गया है, इसका मतलब ये नहीं कि उसको हीट होना चाहिए। तो आयो के वजह से हो सकता है ऐसा प्रॉब्लम। नंबर वन मैंने कहा यहाँ पर एक एलडीओ है, ये ख़राब होने से ऐसा प्रॉब्लम आएगा। दूसरा ये शॉर्ट होता है कभी कभार, तो मतलब वोल्टेज अप डाउन होता है, ड्रॉप करता है, इसलिए यहाँ पर होता है ऐसा, तो ये ख़राब होने से होएगा। दूसरा यहाँ पर जो डायोड है ये ख़राब होने से होता है। तीसरा आयो ख़राब होने से ऐसा केस आएगा, प्रॉब्लम आएगा। और चौथा यहाँ पर एक जो पी चैनल का मॉसफेट अभी दिख रहा हो यहाँ पर, ये वाला, ये वाला, इसके वजह से ये थ्री लेग वाला जो मॉसफेट दिख रहा हो, बड़ा वाला, तो ये मॉसफेट की वजह से ये प्रॉब्लम आएगा। और लास्ट में तो पहले आपको चेक कर लेना है ये दोनों को आप एक बार रिमूव करके देख लो, अगर ये शॉर्ट है तो इजीली मतलब इसका एक साइड में इनपुट में ये फाइव वोल्ट होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। अगर दोनों साइड में से किसी भी साइड पे वोल्टेज नहीं है तो आप तुरंत समझ जाओगे कि यही दोनों में से एक शॉर्ट है। अगर एक साइड में वोल्टेज आपको मिल रहा है, दूसरे साइड में नहीं मिल रहा है तो ये ठीक है, इसमें प्रॉब्लम नहीं है। तो दूसरा है, ये जो एलडीओ है, इसको भी चेक कर लेना है, इसका इनपुट आउटपुट में वोल्टेज कितना है। तो अभी देखो स्टेप बाय स्टेप जाते हैं। तो देखो अभी ये जो इसका जो पीसीएच है, ये ख़राब है पीसीएच इसका ख़राब है। तो इसका हीट सिंक निकाल देता हूँ, इसका पीसीएच भी हिट नहीं हो रहा है। तो एक सेकेंड इसका हीट सिंक को थोड़ा सा बाहर निकाल देता हूँ। और ऐसी टाइप के केस में आप अगर आ, सोचते हो कि भाई मैं थोड़ा सा रिफ्लो कर देता हूँ बन जाए कि नहीं तो आप बिल्कुल मत करो। पीसीएच को रिफ्लो करने की सोचना भी मत क्योंकि पीसीएच रिफ्लो करने से ये बनता नहीं है। क्योंकि ये नीचे में एमसीएच आईसीएच की तरह मोटा बॉल नहीं होता इस बहुत ही नुक मतलब शार्प बॉल होता है छोटा। तो ये हिट करने जाओगे तो और भी बिगड़ जाएगा। तो देखो इसका पीसीएच सही है किसी ने भी कुछ नहीं किया। मैंने भी कुछ नहीं किया, बस वीडियो बनाऊँगा इसलिए रख दिया है। ये जो बोर्ड है इसको ऑनर को मैंने बोल दिया आपका बोर्ड नहीं बनेगा। तो मैं थोड़ा सा इसके ऊपर केस स्टडी बना रहा हूँ ताकि आपको एक वीडियो मिल जाए। तो देखो अभी, ये देखो बोर्ड में पावर अभी भी है, यहाँ पर एक लाइट बिलिंग हो रहा है और इसका पीसीएच देखो थोड़ा सा भी हिट नहीं हो रहा है, देख सकते हो इजीली। ये देखो मतलब कोई भी हीटिंग का इशू नहीं है, क्योंकि पीसीएच में इसका वोल्टेज रिटर्न कर रहा है, जब भी दे रहा है यहाँ पर एलडीओ से वोल्टेज थ्री वोल्ट तब ये ले नहीं रहा है। तो ये नॉर्मली ऑब्जर्व हो रहा है, पर ये हिट नहीं हो रहा है एकदम बिल्कुल। अभी हिट कैसे होता है ये मैं दिखाता हूँ, कैसे पता चलेगा आप लोगों को। तो अभी देखो, इसको थोड़ा सा हटा देता हूँ, सीपीयू लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अगर लाइट स्टे कर जाता तो हम समझ जाते। तो देखो पीसीएच शॉर्ट है हंड्रेड सीरीज से ऊपर के हंड्रेड सीरीज से लेके, तो कैसे आप पता चलेगा कि आपका बोर्ड में पीसीएच ही खराब है। तो अभी देखो और एक बार पावर डाल के मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूँ सब्जेक्ट को, और एक बार पावर देना पड़ेगा। तो वीआरएम को ना डालेंगे तो भी चलेगा। तो फिर से हमने पावर दिया और ये देखो ये लाइट ब्लिंक कर रहा है, कर रहा है ना। तो अभी मल्टीमीटर पे हम जाएंगे और एक को ग्राउंड में कर दिया।
हो गया। तो ये देखो, ये अभी भी बिलिंग कर रहा है, ये देखो, देखा। तो मल्टीमीटर पे भी जाना चाहिए और ऐसे रखता हूँ। तो देखो, एक ग्राउंड कर रहा हूँ मैं, बस एक ग्राउंड कर दिया। तो अभी देखो इसका एलडीओ में ये ये है इसका इनपुट फाइव वोल्ट, जो कि वोल्टेज का फ्लक्चुएशन हो रहा है, ठीक है। अब ये है इसका आउटपुट सेंटर में और पीछे में जो होता है यहाँ पर आ, मतलब 3.3 आएगा और ये 2.2 है, 2 पॉइंट जो भी है 2 वोल्ट होता है ग्राउंड। तो ये है इनपुट वोल्टेज जो कि हमारा 5 वोल्ट होना चाहिए। यहाँ पर वोल्टेज मैक्सिममली 2.1 तक जा रहा है और लो हो रहा है, मतलब फ्लिकरिंग हो रहा है, वोल्टेज का अप डाउन हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पर जाएंगे तो 3 वोल्ट के जगह पे 1 वोल्ट समथिंग 1.3 वोल्ट है, पर बार बार अप डाउन हो रहा है, ठीक है। तो इसी इसी को ही आपको बस मेनली फॉलो करना है। अगर ऐसा होता है, इस एलडीओ को चेक करने से आपको अगर सेम ऐसा दिखे, मतलब सेम मीन्स कुछ वोल्ट आगे पीछे हो सकता है आपके केस में, ऐसा नहीं है कि मेरा मल्टीमीटर पे जो शो कर रहा है वही वोल्टेज आपको भी शो करना चाहिए, ऐसा नहीं है। पर फ्लक्चुएशन जो हो रहा है वोल्टेज का, यही बस आपको देखना है। आपके केस में यहाँ पर कुछ वोल्टेज और भी ज़्यादा या फिर और भी कम हो सकता है, ठीक है। तो देखो ऐसा कुछ फ्लक्चुएशन है, इनपुट में भी फ्लक्चुएशन है, ठीक है। और ये यहाँ पर मैंने कहा था, ये देखो अभी यहाँ पर इसका 8.5 वोल्ट है और इस साइड में भी 8.5 वोल्ट है, तो इस साइड में इसका वोल्टेज नहीं आएगा, ये शॉर्ट नहीं है, ठीक है। तो अभी इस बोर्ड में पीसीएच शॉर्ट है, ये कैसे पता चलेगा? अभी एक इनपुट वोल्टेज मैं दूंगा 5 वोल्ट, उससे पता चल जाएगा कि पीसीएच खराब है। अगर पीसीएच, एलडीओ या फिर आईओ आपका खराब है तो आपको इजीली पता चल जाएगा। एक वोल्टेज आपको बस इनपुट करना है। आपके पास पावर सप्लाई होना चाहिए, डीसी मशीन होना चाहिए, और आपको डीसी मशीन अगर है तो आप इजीली ट्रेस आउट कर सकोगे कि पीसीएच खराब है। बाकी अगर नहीं है तो भी कर सकोगे, पर डीसी मशीन अगर हो तो आपका काम दो मिनट में आप चेकआउट कर सकते हो इस बोर्ड को, आपके पास हाथ से ये बनेगा कि नहीं आपको पता चल जाएगा। तो अभी फाइव वोल्ट पे मैं इसको सेट कर देता हूँ। फाइव वोल्ट पे मैंने इसका सेट कर दिया, ठीक है। ये देखो, तो फाइव वोल्ट कहाँ पर देना है? फाइव वोल्ट इनपुट में देना है इस एलडीओ का। इस एलडीओ का इनपुट कहाँ पर है? ये है इनपुट। तो इनपुट में फाइव वोल्ट बस आपको देना है, उससे ही पता चलेगा कि इसका आईओ खराब है, पीसीएच खराब है या कुछ और कंपोनेंट इसके साथ जुड़ा हुआ कुछ कंपोनेंट खराब है कि नहीं, आपको इजीली पता चल जाएगा। अगर आपके बोर्ड में इस सेक्शन में कुछ भी शॉर्टिंग नहीं है तो आप इजीली यहाँ पर फाइव वोल्ट दोगे तो आ, मतलब आ, कुछ भी आपका शॉर्टिंग नहीं आएगा।
तो मैं दिखाता हूँ, कुछ मिली एम्पियर कंज्यूम कर सकता है पर शॉर्टिंग नहीं आएगा, कुछ भी कंपोनेंट हिट नहीं होगा अगर शॉर्ट नहीं है तो। तो अभी एक मैं ग्राउंड कर देता हूँ यहाँ पर पीसीआई लैन पे, यूएस मतलब लैन पे इथरनेट पोर्ट पे। तो ये इथरनेट पोर्ट पे ग्राउंड कर दिया। अब एक चीज़ देखो, अभी एक ट्वीज़र के सहारे में वोल्टेज को मैं इनपुट करता हूँ। तो देखो ऐसे वोल्टेज को इनपुट कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये देखो फाइव वोल्ट मैं इसको दे रहा हूँ, ये मैंने फाइव वोल्ट दिया। तो एम्पियर देखो कितना ले लिया इसका, फोर एम्पियर तक ये उठा लिया, ठीक है। तो फोर एम्पियर यहाँ पर कभी भी होना नहीं चाहिए। अगर यहाँ पर फाइव वोल्ट हम डाले, बोर्ड का कुछ भी शॉर्टिंग नहीं है तो कुछ भी एम्पियर नहीं आएगा। आ सकता है मिली एम्पियर में zero point zero zero one, zero zero two, zero point zero three, कुछ मतलब जीरो से आएगा, मिली एम्पियर आएगा। मतलब यहाँ पर डायरेक्टली देख सकते हो, ये देखो मैं जब भी दूंगा तो फोर एम्पियर पे चला जाएगा। ये देखो फोर पे चला गया जब भी मैंने टच किया। इसका फाइव वोल्ट मैंने जब भी इनपुट दिया तो फोर मतलब एम्पियर ये कंज्यूम कर रहा है, मतलब ये अंदर से शॉर्ट है। तो होता क्या है पीसीएच के अंदर वो भी डिस्कशन करेंगे, तो थोड़ा सा देख लो। जब भी मैं यहाँ पर ये देखो अभी इसमें लिक्विड डाल दिया पूरा, अब थोड़ा सा फॉलो करो, ये देखो कितना हीट हो रहा है ये, ये देखो छोड़ दिया, ये फिर से सेंटर में चला आएगा इस थिनर। तो अभी देखो ये मैंने बस टच किया तो देखो ये उबलना चालू हो गया, मतलब ठीक है, ऑब्जर्व करना चालू कर दिया है। तो देखो कितना ये ऑब्जर्व, आवाज भी हो रहा है, एक साउंड आ रहा है, ठीक है, बस्ट ना करे, ज्यादा टक नहीं रखूंगा, हीट सिंक नहीं है। तो ये देखो आवाज भी आएगा, साउंड भी आएगा, दिखाता हूँ। ये देखो कितना ऑब्जर्व कर रहा है, देखा आपने, ये छोड़ दिया चला गया। तो जब भी मैं दे रहा हूँ तो फोर एम्पियर तक कंज्यूम कर रहा है, मतलब इसका हंड्रेड परसेंटली पीसीएच शॉर्ट है। आप बेवजह यहाँ पर वोल्टेज इनपुट करके देख सकते हो, अगर आपको कोई भी शॉर्टिंग मिल नहीं रहा है और डिबग कार्ड में लाइट नहीं है, और आपके पास अगर डिबग कार्ड नहीं है तो motherboard में टिगर, motherboard टिगर नहीं ले रहा है, आप पावर दे रहे हो टिगर नहीं ले रहा है। तो वीआरएम सेक्शन को पहले आप यहाँ से ट्वेल्व वोल्ट इनपुट करके एक बार देख लो, टिगर लेता है कि अगर नहीं लेता है तो आप नॉर्मली यहाँ पर फाइव वोल्ट इनपुट करके देख सकते हो। अगर आपके केस में पीसीएच या फिर आईओ शॉर्ट नहीं है तो एम्पियर कंज्यूम नहीं करेगा और कोई भी कंपोनेंट हिट नहीं होगा। कुछ और प्रॉब्लम हो सकता है बोर्ड में, पर वो बोर्ड के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके पास में कौन सा केस स्टडी केस के साथ बोर्ड आया है। <coughs> तो अभी देखो इसका स्विचिंग वोल्टेज, तो इसका जो स्विचिंग वोल्टेज है ये, ये भी फ्लक्चुएशन करेगा, फ्लक्चुएट वोल्टेज, वोल्टेज रहेगा।
फिर से हमने पावर दिया और ये है हमारा डिबाग कार्ड जो कि हमने इंसर्ट किया और फिर से हमने एस एम पी एस को ऑन किया। ये देखो बिलिंग करने लगा है, ये देखो ऑटो बिलिंग चालू हो गया। तो अभी यहाँ पर अगर पी एस ऑन की तरह हम बढ़े, मतलब वोल्टेज देखे फ्रंट पैनल पे कितना वोल्टेज है, स्विचिंग वोल्टेज, तो देखो यहाँ पर फ्लक्चुएशन कुछ रहेगा। ये देखो ये है इसका फ्रंट पैनल। तो देखो ऑलवेज फ्लक्चुएशन ये लो हाई अप डाउन होते रहेगा। तो देखो लो हाई 0.05, 0 पॉइंट ऐसा ऐसा कुछ होते रहेगा, ठीक है। अगर ऐसा फ्लक्चुएशन है तो आप समझ जाओ आपका पीसीएच खराब है, ठीक है। तो बेवजह टाइम वेस्ट मत करो। और, और एक चीज़ नहीं, अभी ये हिट नहीं हो रहा है, तो ऐसे केस में रिफ्लो या फिर हिट करके कुछ भी काम नहीं बनेगा। वो भी मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा ताकि वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग हो, एक ही बार देखे तो समझ जाए सभी। तो देखो अभी इसको अगर हम रिफ्लो कर दे तो क्या कुछ बनेगा? तो मैं कह देता हूँ नहीं बनेगा, पर अगर बन गया तो लकीली चलो हो जाएगा। पर ऐसे केस में मैंने बहुत से देखा है ये बनता नहीं है, क्योंकि इसके नीचे जो बॉल्स होता है ये बहुत ही मतलब एक के साथ एक एकदम बीच बीच में सेंटर में होता है। एक पीसीएच को मैं रिमूव करके दिखाऊंगा किसी वीडियो में एक दिन, ठीक है। नीचे में कितना मतलब नज़दीकी की तरह से बॉल्स होते हैं, एक के साथ एक जुड़ा हुआ होता है। पर आईसीएच और एमसीएच में जो बॉल है वो बॉल का साइज थोड़ा सा बड़ा होता है। ये हर बॉल का एक साइज होता है। तो ये उस चैप्टर में हम बाद में जाएंगे, अगर कभी भी बीजीए मशीन आ जाए तो हम बॉल का साइज सब कुछ बता दें। तो देखो अभी क्या करेंगे, इसको कितना मिनट हो गया, 17 मिनट। तो इसको थोड़ा सा हम रिफ्लो कर लेंगे और देखेंगे। अगर अंदर में बान केस है तो नहीं बनेगा, अगर बान केस नहीं है तो बन जाएगा, बन भी सकता है, पर ज़्यादातर ये ऐसे केस में ये बान ही होता है, अंदर से बान हो जाता है और ये बनता नहीं है। तो चलो एक बार देख लेते हैं। वैसे तो ये बोर्ड वेस्ट हो जाएगा, स्क्रैप बन जाएगा, फिर भी लास्ट टाइम एक बार हम देखेंगे कि ये बनता है कि नहीं। तो मैं ऐसे रिफ्लो कर लेता हूँ, वीडियो ज़्यादा लॉन्ग ना हो तब तक थोड़ा सा पॉज कर देता हूँ, ठीक है। तो मैंने थोड़ा बहुत रिफ्लो इसको किया, तो बनेगा नहीं हंड्रेड परसेंट श्योर, फिर भी थोड़ा सा दिखा दूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, कभी भी पढ़ो तो ऐसे केस में।
थोड़ा सा ड्राई हीट करना है इसको। ऐसे केस में भी कुछ कुछ लोगों को क्या है जो नए नए काम कर रहे हो तो समझ में नहीं आता क्या करूँ तो वो बहुत टाइम वेस्ट कर डालते हो इस बोर्ड के पीछे। दो तीन दिन चला जाता है पर सॉल्व नहीं होता है। सारा कुछ कर लिया, देख लिया। तो फालतू में टाइम वेस्ट मत करो शॉर्टकट वे बता दिया, ऐसे चेक कर लो एक बार। आपका अगर बोर्ड में कुछ आ, आ, मतलब शॉर्ट मिल नहीं रहा है तो आप इजीली एलडीओ पे फाइव वोल्ट दे सकते हो, पर ध्यान रहे इनपुट पर ही देना है आपको, ठीक है? मैंने दिखा दिया, अगर आपने गलती से थ्री वोल्ट के जगह पे फाइव वोल्ट दे के चेक कर रहे हो और आपका पीसीएच ऑलरेडी ठीक था तो आप खराब कर डालोगे। तो और एक बार देख लो, ऐसे अगर एलडीओ बैठता है तो ये राइट साइड पे ऑलवेज इनपुट होता है और बीच में आउटपुट होता है पीछे में, और ये सेंटर, ये वाला यहाँ से कनेक्टेड होता है। तो पीछे में और सेंटर में ये आउटपुट है और ये जो है ये ग्राउंड है, ठीक है। तो और ज़्यादा कुछ नहीं देखना है, बस एक बार देखना है डिबग कार्ड में लाइट स्टे करता है कि नहीं। अगर कर जाता है तो अच्छा है, नहीं करता है तो नहीं नहीं बनेगा, ये नहीं बनेगा। आ, तो सेम केस ही है, मतलब सेम पहले जैसा ही है, रिप्लो करने के बाद भी कुछ काम बना नहीं। तो देखो ये तो अभी मेरे पास नहीं बनेगा, अगर किसी के पास जाए तो ये रिवॉल्व करके भी नहीं हो सकता, ये चिप को चेंज ही करना होता है क्योंकि ये बान हो जाता है अंदर से। तो ये चिप मिलता है मार्केट में, अवेलेबल है। तो जित, जितना कॉस्ट आ जाएगा और कुछ देने से ये सेकंड हैंड या फिर नया बोर्ड हो जाएगा, तो खर्चा नहीं करते इसलिए लोग। तो चलो वीडियो बस इतना ही था। आपको कैसे पता चलेगा कि पीसीएच शॉर्ट है, ये सिम्टम कुछ कुछ देख के मैंने जो बताया ये चीज़ फॉलो करो। और वीडियो से थोड़ा सा भी जानकारी मिला तो एक लाइक करके जाओ। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट केस स्टडी पे। लव you all, जय हिंद।